हेलो फ्रेंड्स, मैं नागेंद्र राजपूत आपका स्वागत करता हूं world computer class में। दोस्तों, आज की इस वीडियो हम जानने वाले हैं एम एस एक्सेल में Transpose फॉर्मूले के बारे में। अगर आपके पास इस टाइप से अगर टेबल बना हुआ है, अब जैसे ये वर्टिकल वाइज टेबल है और मुझे इसको इस फॉर्मेट में टेबल चेंज करना है, यानी उसका horizontal में चेंज करना है, तो वो हम कैसे करेंगे। तो चलते हैं हम एक्सेल की सीट पर। अब जैसे आप देखेंगे ये हमारे पास टेबल है वर्टिकल और मुझे इसको इस टाइप से यानी horizontal में चेंज करना है, तो वो हम कैसे करेंगे। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर इक्वल लगाना होगा और इक्वल लगाने के साथ साथ आपको फॉर्मूला लिखना होगा Transpose, रेंज कर लेना है यानी उसको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, ब्रैकेट को क्लोज कर देना होगा और इंटर कर देंगे। आप जैसे ही इंटर करेंगे तो ये टेबल जो है हमारी है वो आपकी Transpose हो चुकी है, यानी वर्टिकल से horizontal में चेंज हो चुकी है। और अगर मुझे इसको horizontal से अगर वर्टिकल में चेंज करना है तो उसके लिए भी सेम ही फॉर्मूला होगा Transpose, और Transpose लिखने के बाद जो आपका horizontal टेबल है उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे पूरे टेबल और ब्रैकेट क्लोज कर देना होगा और आप क्या करेंगे, इंटर कर देंगे। तो इस तरीके से आप डेटा को वर्टिकल से horizontal और horizontal से vertical transpose बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। इसका दूसरा तरीका और भी है, अगर आपको Transpose formula आपके एक्सेल में वर्क नहीं करता है, ये लेटेस्ट वर्जन है एक्सेल का, उसमें ही काम करेगा, पुराने वर्जन में नहीं काम करेगा, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, इस डेटा को कर लेना है कॉपी। कॉपी किया और मुझे यहाँ पर Transpose करना है, तो राइट क्लिक करेंगे या फिर कंट्रोल जी कर देंगे। मुझे स्पेशल पेस्ट में जाना होगा और ये आपका Transpose आ रहा है और यहाँ पे क्लिक कर देने और आप देखेंगे आपका Transpose डेटा हो चुका है। अगर इसको वर्टिकल में चेंज करना है तो इसको आप कॉपी करेंगे दोबारा से और मुझे यहाँ पर ही मुझे इसको पेस्ट करना है, तो पेस्ट करने के लिए आपको स्पेशल पेस्ट में जाना होगा और स्पेशल पेस्ट है, Transpose करेंगे और फिर दोबारा से आपको पेस्ट कर देना होगा। तो आप देखें इस तरीके से आप कर सकते हैं और फॉर्मूले से भी कर सकते हैं। मेरे ख्याल से वीडियो आपको पसंद आई हुई भी तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें, और अगर न्यू व्यूवर हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो में जब भी अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।